कि नमस्कार मैं यहां पर कवर्धा से कड़ी 25 से 30 किलोमेटर के दूरी पर एक ग्राम में आया हुआ हूँ और कोद्वा गोरान में तो अभी मैं पटेल जी से डारेक्ट आप उनको बताऊंगा अभी एक विरा इन्होंने लगाया हुआ है रवीज का और आज कितने दिन का धा लगाएंगे तो और की कमपनी का लगाए थे आने वाले स्टीजर में क्या यह लगाने वाले हैं ही कि मुझे बारी कुछते हैं नमस्कार कितान भाई आपको क्या नाम हुआ आप सरवन पटेल जी है एक कौशा गाउं है कोदवा गुडान गाउं है पंडरिया से 20 से 25 किलोम आपको मिला था यह तो आपने यह इतने दिन का धान हो गया आपका यह इसको क्या लग रहा है इसको पकने में जो है कितना टाइम लग जाएगा पंदरा दीन और लगेगा मतलब एक तो पहतिस दिन और भी कमपनी का धान आपने लगाया था गर्मी में हुँ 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 तो जो आपने और कमपनी का लगाया था और यह जो यह अंकूर कमपनी का आपने लगाया हुआ है यह दोनों में आपको क्या अंतर लग रहा है अंतर में थोड़ा फड़ा का रहा है क्या आप फड़ा का रहा है तो थोड़ा वो तहलका मार रहा है पहले तो यह तोड़ा उच्छा टाइम लग रहे नहीं। आपको देक के लग रहा है कि जो आपको दूसरा राइटी है और इस बराइटी में उत्पादन में आतरा आएक जाए गाने जाइए तो अब ये जसे बाली देख रहा है और इसके किसानों से क्या कहना चाहेंगे किसानों के लिए बहुत अच्छा किसानों के लिए काफी अच्छा नागाएंगे लगाएंगे इस को अलगा है कि एकड मेंगे दे दुमेंगे बागी इसमें अच्छा लग रहा है कि बाली इसकी पोधे की लंबाई अब बधिया है चलिया पठेल जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा है आप से मिलके,